अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, भाग दौड़ भरी इस ज़िंदगी में हम अपनी सेहत के लिए बहुत लापरवाह होते जा रहे हैं। हम अपनी डाइट में उन चीज़ों का शामिल कर रहे हैं जो ज़बान को तो मज़ा देती हैं, लेकिन हमारी health के लिए बहुत ही खतरनाक होती हैं। ये चीज़ें हमें वक्त से पहले बीमार और बूढ़ा बना रही हैं। अनहेल्दी फूड को खाने की वजह से बहुत सी बीमारियाँ देखने को आ रही हैं, जिनमें शुगर और blood pressure वगैरह भी शामिल हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की हमारी ये वीडियो। दोस्तों, हम आपको एक एक करके इन फूड्स के बारे में बताने जा रहे हैं जो health के लिए खतरनाक बन चुके हैं। हम इसमें सबसे पहले अचार और चटनी की बात करते हैं, जिनका इस्तेमाल तकरीबन हर घर में हो रहा है। दोस्तों, ये चीजें जबान को तो अच्छी लगती हैं, लेकिन बॉडी पर इनका बहुत बुरा असर पड़ता है। लगातार इन चीजों को खाने से आपका डाइजेशन system कमजोर हो सकता है। कब्ज की शिकायत होने के साथ साथ पेट में दर्द और जलन जैसी चीजें भी हो सकती हैं। एक रिसर्च के मुताबिक अचार का ज्यादा इस्तेमाल करने की वजह से blood pressure और किडनी जैसी बीमारियां भी हो सकती हैं। और यही नहीं, ये चीजें हार्मोन्स पर भी असर डालती हैं, जो कि शादीशुदा जिंदगी के लिए अच्छा नहीं है। खासतौर मर्दों को इससे दूर रहना चाहिए। इसी तरह अनहेल्दी फूड में मोस्ट डेंजरस बेकरी प्रोडक्ट भी शामिल हैं, जो लोगों को बीमारी तक ला रहे हैं। बेकरी प्रोडक्ट्स में केक, कुकीज, पैटीज जैसी चीजें शामिल हैं। आपको बता दें कि इनमें शुगर, मैदा, नमक और जमे हुए घी का इस्तेमाल बड़े पैमाने पर किया जाता है। मैदा सेहत के लिए बहुत नुकसानदेह है, ये किसी जहर से कम नहीं है। मैदे से बनी चीजें खाने से फैट बढ़ता है और जिस्म कमजोर होने लगता है। पीसा हुआ सफेद नमक, शुगर और घी भी, ये सभी चीजें आपके मेटाबॉलिज्म को खराब करती हैं, जिसकी वजह से आप तमाम तरह की छोटी बड़ी बीमारियों का शिकार हो सकते हैं। और दूसरी तरफ अगर सॉफ्ट ड्रिंक की बात करें तो ये हमारी जिंदगी का हिस्सा बन चुके हैं। ज्यादातर लोग इन्हें बड़े शौक से पीते हैं और कुछ लोग इसे पीकर फख्र महसूस करते हैं। health एक्सपर्ट के मुताबिक सभी तरह के लोग बाजारी खानों का इस्तेमाल ज्यादा कर रहे हैं। लोग टीवी पर आने वाले फूड एड्स से इतना इंप्रेस हो जाते हैं कि इसे फौरन अपनी डाइट में शामिल कर लेते हैं, बगैर ये जाने कि ये इनके लिए फायदेमंद है या नुकसानदेह। पहले तो लोग खाने के साथ ही कोल्ड ड्रिंक्स पीते थे, लेकिन अब इसके साथ स्मोकिंग भी करने लग गए हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि कोल्ड ड्रिंक्स सेहत के लिए बहुत खतरनाक है। दरअसल इसमें शुगर और केमिकल्स की मिकदार बहुत ज्यादा होती है और अगर आप लगातार कोल्ड ड्रिंक्स पीने के आदी हैं तो समझें आपको कभी भी शुगर या blood pressure की बीमारी हो सकती है। आपको जानकर हैरानी होगी कि कोल्ड ड्रिंक्स वजन के साथ साथ cholesterol को भी बढ़ाती है और cholesterol बढ़ने का ये मतलब है कि आप हार्ट अटैक की तरफ जा रहे हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं चावल की, जिसे दोबारा पकाकर खाने का रिवाज तेजी से बढ़ रहा है। लोग रात को बचे हुए चावल अगले दिन भून कर खाते हैं। कुछ लोग बासी चावल को टेस्टी बनाने के लिए इसमें अंडा और मसाले मिलाते हैं, जो सेहत के लिए बहुत ही खतरनाक है। दरअसल ठंडे चावल में बैसिलस सेरेसिस नाम के जर्म्स घुस जाते हैं, जो कि चावल में पॉइजनियस सब्सटेंस छोड़ देते हैं, जो हमारे जिस्म को नुकसान पहुंचाने का काम करते हैं। इसकी वजह से फूड पॉइजनिंग का खतरा काफी ज्यादा बढ़ जाता है। ऐसे में आपको उल्टी, पेट दर्द और दस्त के मसाइल का सामना करना पड़ सकता है और ये आपके डाइजेस्टिव system पर भी इफेक्ट करता है और सर दर्द और कमजोरी जैसी चीजें भी बढ़ जाती हैं। अगर आप अपने आप को फिट और तंदुरुस्त रखना चाहते हैं तो खुद को बासी चावलों से दूर रखें।
इसी तरह बाजार की रौनक बन चुके कलरफुल फूड भी आपके लिए कम नुकसानदेह नहीं है। चॉकलेट, जूस, सॉफ्ट ड्रिंक और बर्फ का गोला तैयार करने के लिए इनमें आर्टिफिशियल डाई का इस्तेमाल किया जाता है। इसमें शुगर का इस्तेमाल भी ज्यादा मिकदार में किया जाता है, जो जिस्म के लिए बहुत ज्यादा नुकसानदेह होता है। ये किडनी पर सीधा असर डालते हैं। अब बात करते हैं सोयाबीन ऑयल की, जो आपकी बॉडी के लिए किसी जहर से कम नहीं है। इसमें नुकसान पहुंचाने वाले एलिमेंट्स बड़ी मिकदार में होते हैं, जो आपके हार्मोन्स पर अटैक करते हैं। खासकर ये औरतों के लिए बहुत ही खतरनाक है। ये आपके मेटाबॉलिज्म रेट को स्लो करने का काम भी करता है। मेटाबॉलिज्म वीक होने का मतलब है आप बार बार बीमारियों की लपेट में आएंगे। इसलिए सोयाबीन ऑयल की जगह आप सरसों के तेल का ज्यादा इस्तेमाल करें, क्योंकि इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट और बैक्टीरिया आपको बीमारियों से बचाने का काम करते हैं। दोस्तों, अब आपको एक ऐसी चीज के बारे में बताते हैं जो किसी जहर से कम नहीं है। हम पैक्ड जूस की बात कर रहे हैं, जिसका क्रेज तेजी से बढ़ रहा है, खासकर बच्चों में, जो समझते हैं इनकी उम्र अभी छोटी है तो इन्हें कुछ नहीं होगा। दोस्तों, पैक्ड जूस ओरिजिनल नहीं होते। जूस को लंबे अरसे के लिए चलाने के लिए इनमें केमिकल्स का इस्तेमाल किया जाता है। आप खुद ही सोचें, अगर एक जूस की एक्सपायरी छह महीने है तो उसमें क्या मिला होगा। आप किसी फ्रेश फ्रूट का जूस निकालें और फिर देखें ये कितने दिनों तक चलता है, आपको इसकी असलियत पता चल जाएगी। इसी तरह आजकल मैक्रोनी, नूडल्स और पास्ता वगैरह भी बड़े शौक से खाए जाते हैं। इसका क्रेज भी बहुत तेजी से बढ़ रहा है। दोस्तों, इन चीजों को तैयार करने के लिए जिन चीजों का इस्तेमाल किया जाता है, इनमें कार्बोहाइड्रेट की मिकदार बहुत ज्यादा होती है। और आपको बता दें कि कार्बोहाइड्रेट शुगर के मरीजों के लिए खतरनाक माना जाता है। और अगर आपको शुगर नहीं है और आप इसका लगातार इस्तेमाल कर रहे हैं तो समझ लें कि आप बहुत जल्द शुगर के मरीज बन सकते हैं। और इसके अलावा आपको इससे पेट की बीमारियां भी हो सकती हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। ऐसी इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो उसे लाइक कमेंट और शेयर करना मत भूलें। Thanks for watching.